Guys welcome to my channel and आज हम करने वाले हैं step by step beginner makeup tutorial and ये आप वेडिंग में भी कर सकते हो, पार्टी में भी कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो। आपको पार्लर जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि मेकअप करना बहुत आसान होता है। मैं आपको एक एक स्टेप अच्छे से बताऊंगी ताकि आपका मेकअप केकी ना हो एंड बहुत ज़्यादा ड्राई भी ना लगे एंड बहुत सुंदर सा लगेगा। So without wasting any more time हम वीडियो को शुरू करते हैं। एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना and let's get start. Makeup शुरू नहीं हो सकता है इन तीन स्टेप्स के बिना, जो कि है cleansing, toning and moisturising. Cleansing मैंने कर ली है, टोनिंग भी मैंने कर ली है एंड मॉइस्चराइज़र आपके साथ लगाएंगे जो कि है पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र। एंड ये बहुत ही अल्ट्रा लाइट, मतलब कि उसका नाम तो सुपर लाइट है पर मैं इसको बोलूँगी अल्ट्रा लाइट क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट मॉइस्चराइज़र है एंड मेरे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करता है। तो मैं इसको हमेशा यूज़ करती हूँ, एवरी डे मैं यूज़ करती हूँ, स्किन केयर में यूज़ करती हूँ एंड मैं जो भी प्रोडक्ट यूज़ करूँगी मैं वो आपको ऑनेस्ट रिव्यू ही दूंगी उनका, कि मैं उनको डेली बेसिस पे यूज़ करती हूँ। मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद अगला स्टेप है प्राइमर। प्राइमर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एसेंस का पोर ब्लरिंग प्राइमर। एंड आप कोई भी प्राइमर यूज़ करें बट प्राइमर ज़रूर यूज़ करें ताकि जो आपके पोर्स हैं वो ब्लर हो सके एंड आपके स्किन को एकदम स्मूथ कैनवास मिले मेकअप करने के लिए। मैं इस प्राइमर को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ and I will not recommend this one क्योंकि ये उतना अच्छा नहीं है, बट आप इसकी जगह पर कलर, कलर बार का प्राइमर यूज़ कर सकते हैं। उसकी जो क्वालिटी है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी है एंड वो सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर भी है। अब बारी है शुरू करने की हमारा एक्चुअल मेकअप, जो कि शुरू होता है कलर करेक्शन के साथ। एंड कलर करेक्शन आपको कहाँ पे करनी है, जहाँ पे आपको डार्क स्पॉट्स है या फिर कोई पिगमेंटेशन है या फिर आपको एक्ने या एक्ने मार्क्स है। एंड मैं जो कलर करेक्शन कर रही हूँ वो पिगमेंटेशन के लिए है। जैसा कि आप देख सकते हो मेरा अंडर आई, मेरा माउथ एंड मेरा फॉरहेड मेरे बाकी के फेस के जो कलर है उससे अलग है, यानी कि इसको हम बोलते हैं डिसकलरेशन। तो मेरे जिन जिन भी एरियाज पे डिसकलरेशन है वहाँ पे मैं लगाऊंगी ऑरेंज कलर का कलर करेक्टर। एंड आपको अगर बहुत ज़्यादा पिंपल हो रहे हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं ग्रीन कलर का कलर करेक्टर। एंड अगर आपको कहीं भी कोई मार्क्स है या फिर एक्ने मार्क है तो आप पर्पल कलर का कलर करेक्टर लगा लेना। एंड एक्टिव पिंपल्स के ऊपर आप ग्रीन कलर का कलर करेक्टर लगा के इस तरीके से हल्के हाथ से उसको ब्लेंड कर देना।
एंड that's it. इसके बाद जो आपने ऑरेंज लगाया है उसको बहुत ही इजीली आराम से ब्लेंड कर देना है। एंड ये बहुत ही इजीली ब्लेंड हो जाता है। जो पैलेट मैं यूज़ कर रही हूँ ये पर्पल का है एंड ये काफ़ी इजीली अवेलेबल है पर्पल डॉट कॉम पर, आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। एंड आपको जो कलर है ना वो बहुत ही हल्का सा लगाना है ताकि जो आपका डिस्कलरेशन है वो हाइड हो सके, ना कि आपका पूरा फेस जो है वो ऑरेंज दिखने लगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। एंड जहाँ भी आप प्रोडक्ट अप्लाई करोगे सिर्फ उतनी ही जगह पे उसको ब्लेंड करना है। मैं आपको रिक्वेस्ट करती हूँ कि ये वीडियो आप पूरा देख के जाना ताकि आपको मेकअप अच्छे से समझ आ सके। हम आगे बढ़ते हैं फाउंडेशन की तरफ। मैं अभी कंसीलर नहीं लगा रही हूँ, कंसीलर हम बाद में लगाएंगे। अभी मैं लगा रही हूँ फाउंडेशन। एंड जो फाउंडेशन मैं यूज़ कर रही हूँ ये फाउंडेशन है शुगर का। ये है इनका 24 hours full coverage foundation. And इसको मैं अप्लाई करूँगी। पहले मैं इस तरीके से डॉट्स बनाऊँगी एंड उसके बाद हम इसको ब्लेंड करेंगे। कि एक आ, बात मैं आपको बता दूं कि आपको जो अपना अंडर आई है वहाँ पर फाउंडेशन अप्लाई नहीं करना है एंड इस तरीके से डॉट्स बनाने हैं ताकि एक ही, मतलब मैंने सिर्फ एक ही बार स्क्वीज़ किया है फाउंडेशन को एंड उतना पूरा फाउंडेशन मेरे पूरे फेस पे कवर कर दे। एंड इतना प्रोडक्ट अभी बच गया है जिसको हम बाद में यूज़ कर सकते हैं अगर हमको ज़रूरत होगी तो। एंड अभी हम इसको ब्लेंड करेंगे डैम्प ब्यूटी स्पंज से। हाँ, वेट नहीं है, ये डैम्प है। मैंने इसको थोड़ी देर पहले ही पानी में इसको भिगा दिया था एंड उसके बाद देखो इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है एंड ये एकदम ही बहुत सॉफ्ट हो चुका है। इसकी मदद से हमको ब्लेंड करना है एंड आपको ध्यान रखना है कि आपको बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से ऐसे नहीं करना है, आपको बहुत ही हल्के हाथ से सिर्फ जो प्रोडक्ट है उसको स्प्रेड करना है अपने पूरे फेस पे। एंड जब आप इस तरीके से करोगे तो आप देख सकते हो कि आपको कवरेज मिलेगी एंड कवरेज के साथ साथ आपको इस तरह को ऐसे खिसकाना नहीं है, आपको इस तरीके से इसको डैब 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 करके ब्लेंड करना है। फाउंडेशन लगाने के बाद बहुत सारे लोग कंसीलर लगाते हैं, पर मैं ऐसा नहीं करती हूँ क्योंकि मैं लगाती हूँ ब्लश। एंड ब्लश लगाने के बाद मैं लगाऊंगी कंसीलर, क्योंकि इससे अगर आपका जो ब्लश है वो थोड़ा ज़्यादा लग जाए ना तो आप कंसीलर से उसको हाइड कर सकते हो एंड आपको एक्स्ट्रा लेयर नहीं लगानी पड़ेगी। तो ये एक टिप है जो आप ध्यान में रखना। एंड जब भी आपको ब्लश लगाना हो तो पहले आप ब्लश लगाओ एंड बाद में कंसीलर लगाओ। एंड इस तरीके से ब्लश को अप्लाई करना है एंड उसको ब्लेंड कर देना है। एंड ये जो मैं यूज़ कर रही हूँ ये है Lip and cheek tint and ये काफ़ी अच्छा शेड है, मेरे स्किन टोन पे अच्छे से चला जाता है। एंड जब भी आप प्रोडक्ट परचेज़ करो ना, अपने स्किन टोन के हिसाब से ख़रीदना, ताकि आपका जो मेकअप है वो अच्छा दिखे एंड आपका जो फेस है वो बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। एंड ये मेकअप एकदम ही बिगिनर फ्रेंडली है। अगर आप बिगिनर हो, ये वीडियो देख रहे हो तो आप इस मेकअप को बैठ जाना ट्राई करने के लिए इजीली आप कर लोगे एंड आप खुद ही बोलोगे कि वाह कितना अच्छा मेकअप हुआ है। एंड इस तरीके से जैसे मैं अप्लाई कर रही हूँ वैसे आपको अप्लाई करते रहना है। एंड देखो कितना प्यारा ब्लश लग रहा है। कलर के लिए जो शेड मैं यूज़ कर रही हूँ वो मनीष मल्होत्रा का है। एंड ध्यान रखना है कि अंडर आई के बहुत ज़्यादा पास नहीं लगाना है। एंड इस तरीके से कम प्रोडक्ट लगा के आप इसको बिल्ड कर सकते हो। ज़्यादा प्रोडक्ट लगा के बैठ जाओगे एंड बाद में बोलोगे कि जो मेरा मेकअप है वो बहुत ज़्यादा केकी हो गया है एंड अच्छा नहीं लग रहा है वो इसलिए क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट लगा दिया, जितनी ज़रूरत नहीं थी उससे ज़्यादा प्रोडक्ट आप लगा दोगे तो फिर मेकअप जो है वो केकी ही हो जाएगा। एंड अभी देख सकते हो कितने अच्छे से ये ब्लेंड हो रहा है, एकदम स्मूथली ब्लेंड हो जाता है। एंड जहाँ भी अप्लाई किया है सिर्फ वहीं पे डैप डैप करके ब्लेंड करना है, पूरे फेस पर ड्रैग करके नहीं लेके आना है। एंड ध्यान रखना है कि जो आप लगा रहे हो प्रोडक्ट वो आपके स्किन के शेड के हिसाब से मैचिंग कर रहे हो, अदरवाइज़ आपका जो अंडर आई है वो ग्रे हो जाएगा एंड आप बोलोगे कि आपने बताया नहीं था। मैंने बताया था, आपने ध्यान नहीं रखा है कि आपको अपने शेड के जो अपने प्रोडक्ट्स हैं वो अपने स्किन के शेड के हिसाब से परचेज़ करने हैं, तभी जो आपका मेकअप है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। एंड जैसे ही ये ब्लेंड हो जाएगा इमीडिएटली, मतलब रुकना बिल्कुल भी नहीं है, इमीडिएटली आपको पाउडर सेटिंग करनी है। एंड पाउडर सेटिंग करने के लिए बेस्ट तरीका होता है कि आप जो प्रोडक्ट है उसको इधर लो, ब्यूटी स्पंज में लो, अपने फेस पे थोड़ा सा कम कर दो, ऐसे दो तीन बार करके, एंड then उससे पूरा फेस जो है वो सेट कर दो। इससे जो है आपका अंडर आई केकी बिल्कुल भी नहीं होगा एंड बहुत ही अच्छे से प्रोडक्ट आपके फेस पे अप्लाई हो जाएगा। एंड ये आप देख सकते हो कितने प्यार से अप्लाई हो गया है। एंड आपको इसको अप्लाई करना है, ब्लेंड करना है, अप्लाई करना है, ब्लेंड करना है। आई मेकअप सबसे ज़्यादा आसान है। इसमें क्या करना है आपको, ये मनीष मल्होत्रा का पैलेट लेना है, इसमें से ये डीप ब्राउन शेड आपको उठाना है एंड इसको प्लेस करना है यहाँ पे। इसको हम बोलते हैं आउटर we. Outer we पे आपको इस जो आपने शेड उठाया है इसको अप्लाई करना है एंड इसको वहीं पे ब्लेंड कर देना है एंड इसको कहीं भी और लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपना जो आउटर भी है उधर ही लगाना है एंड ब्लेंड करना है इस तरीके से। इसके बाद हमको क्या करना है, ये लाइटर शेड लेना है एंड इसको अप्लाई करना है, पूरे आईलिड्स को ऐसे कवर करना है लेफ़्ट राइट करके एंड बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लेके उसको आपको अप्लाई करना है इस तरीके से। एंड आप इसको बिल्ड भी कर सकते हो, बट पहले जो है वो अपने हाथों पे एकदम ही हल्का हाथ का प्रेशर देना है एंड इसको इस तरीके से लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट करके अच्छे से अप्लाई कर लेना है। मेरे पास बहुत सारे शिमर ऑप्शंस हैं, बट जो सभी के साथ <coughs> सॉरी जो शेड सभी के साथ चला जाएगा वो ये वाला शेड है इस पैलेट में। एंड ये काफ़ी ज़्यादा चंकी ग्लिटर है, आप देख सकते हो कितना ज़्यादा इसमें पिगमेंट है। एंड इसको मैं मेरी पिंकी फिंगर की हेल्प से अप्लाई कर रही हूँ। इसी तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो क्योंकि जो शिमर है ना वो फिंगर से सबसे अच्छे से अप्लाई होता है एंड इजीली अप्लाई हो जाता है। एंड ये शेड एकदम ही परफेक्ट है ऑल आउटफिट्स के साथ जाने के लिए। आप कोई भी शेड का यूज़ कर सकते हो, बट ये जो हल्का सा मेटेलिक शेड है इसमें गोल्ड भी है और सिल्वर भी है, ये मिक्सचर ऑफ बोथ है, तो इसीलिए ये दोनों पे बहुत ही इजीली चला जाएगा एंड किसी भी I look के साथ ये वाला I look बहुत प्यारा दिखेगा, जैसा कि आप देख सकते हो। इसके बाद हम जो हमने अपने जो आउटर पे कलर लगाया है उसको हम लगाएंगे अपने लोअर लैश लाइन पे। इस तरीके से जो अपना ब्रश है ना उसको आपको हल्का सा ऐसे छोटा कर देना है, ऐसे दबा के, एंड then उसको अप्लाई करना है। हम डेफिनेटली अभी यहाँ पे बहुत हल्का सा काजल लगाएंगे, पर उसके पहले हमको हल्का सा ये जो शेड है ना इसको डिपॉजिट करके अपना जो आई मेकअप है उसको खूबसूरत बनाना है। अभी इस पैलेट में जो सबसे ज़्यादा लाइटेस्ट शेड है उसको लूँगी मैं मेरी फिंगर में एंड उसको अप्लाई कर दूँगी यहाँ इनर पे। और हल्का सा यहाँ पे, जैसा कि आप देख सकते हो। अब हम लगाएंगे आईलाइनर। आईलाइनर के लिए मैं यूज़ करने वाली हूँ ये लैक्मे का आईलाइनर है एंड ये लिक्विड आईलाइनर है, इसको लगाऊंगी मैं।
अब अगर आप बिगिनर हो, आपको विंग बनानी नहीं आती है, यहाँ पर रुक जाना, इसके आगे मत बन बढ़ना। अगर आप थोड़ा सा भी गड़बड़ कर दोगे आपको अपना पूरा मेकअप धुलना पड़ सकता है, तो बी केयरफुल। एंड इस तरीके से अगर आप बना सकते हो छोटा सा विंग तो बना लेना, बट अगर विंग बनानी नहीं आती है तो रुक जाना, बिल्कुल भी आई मेकअप ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से हमको विंग आईलाइनर लगा लेना है। एकदम छोटू सा विंग बनाया मैंने एंड ये I look हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट है। अभी मैं लगाऊंगी ब्राउन काजल। ब्राउन काजल क्यों लगाऊंगी मैं, क्योंकि ब्राउन काजल बहुत ज़्यादा प्यारा लगेगा। एंड अगर आपको अपनी ड्रेस के हिसाब से लगाना है तो आप कोई भी ग्रीन या फिर कोई और काजल भी लगा सकते हो। तो मैं ग्रीन काजल लगा लेती हूँ अभी, हल्का सा, ज़्यादा नहीं लगाऊंगी, एकदम थोड़ा सा ग्रीन कलर का काजल। जब आपको आई मेकअप करना नहीं आता है एंड आपको समझ नहीं आता है कि आप क्या ऐसा कर दो कि आपकी जो ड्रेस का कलर है वो मैच हो जाए आपके I look के साथ, तो आप इस तरीके से काजल से जो आपका आईब्राउज के मेकअप पूरा नहीं हो सकता है। आईब्राउज के लिए सिंपल स्टेप्स होते हैं। आपको आई ब्रश, आईब्राउज को कोम करना है एंड अपने जो आई, मैं एकदम ही सिंपल रखती हूँ, तो मैं क्या करती हूँ, सिर्फ जो अपना आई शेप है उसी पे थोड़ा सा डार्क कर देती हूँ एंड बहुत ही प्यारा दिखता है, जैसा कि आप देख सकते हो। सिर्फ इसको हल्का हल्का अप्लाई कर दूंगी। हम करेंगे आई लैशेस को कर्ल। आई लैशेस को कर्ल करना कभी स्किप मत किया करो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अच्छा स्टेप होता है। आप देख सकते हो बिना मस्कारा अप्लाई करे कैसे मेरे जो आई लैशेस हैं वो एकदम ही बड़े-बड़े दिखने लग गए, जबकि अभी तक मैंने मस्कारा अप्लाई नहीं किया था। एंड दो से तीन कोट मस्कारा लगाने के बाद जो आपके आई लैशेस हैं वो ऐसे लगेंगे कि आपको फॉल्सीज लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। इसको लाइन करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये वाला लिप लाइनर। मेरी जो लिपस्टिक है वो इस शेड की है एंड मैंने जो लिप लाइनर लगाया वो एकदम ही डिफरेंट है।
क्योंकि ये दोनों शेड एक साथ बहुत प्यारे लगते हैं। मैं ये पहले भी ट्राई कर चुकी हूँ लिप कॉम्बो एंड ये लिप कॉम्बो बहुत प्यारा लगता है मुझे।